हालो गाइज महीं विशाल गिल और आप देख रहे हैं मेरा चानल डी जरी में बेट फिशिंग तो शुरुवात करते हैं लुकाना के नए सामन के साथ में तो आज लुकाना का हमारे पास पाइक आचुका है जो दो कलर हमारे पास खतम हो चुके था एक्चुली देखा जाए यह पाइक पर लोगों ने मच्छी पकड़ी है काफी बहुत लड़के लोग इसके पर पकड़ रहे हैं तो इसके पारी में जादा रिटेल देनी की जरूद नी शांदार लूवर है शांदार प्रकशन दिए चुका है ओल्र ड़ड़ी बहुत ही बहुतरी बहुतरी ने लुकळान की और है उसे रॉड आ चुके हैं तो पहले ही बाहर हो फस्स Sak governo मेरे पास ब्लाथ मांबा आया है रोगया है हनो इसना का ब्लाक मांबा कौस भीजिए बशन शरी अ कि मुझ Selfoudone difficulties के रहे एक ख़दा कि अंग मैं अधिक आरा यह कहना हि अरीख रोड पर मैट प्लेक और कोल्डन कमड़्न गार बनाया किया रॉड और इसका जो ब्राइंग के वी सेम टो सेम डाइवा का जो आप फैंटम पावर देख रहे हैं फैंटम स्नैपर पर के जो ब्लांक है सेम उसे टाइप का ब्लांग है जो डेख लीजिए और इसके गाइड से हैं यह के डिस के गाइड साइनर्डाइड़ गाइड दिया है एक खाशिय बतादू प हो है तिर इंफागी तरफ के ढलते हैं क्वां यह रहता है यह ऐसा शक्राइड़ कmäßम करें करते हैं तो यह रील अपका लूज हो जाता है यह लूज हो जाने के वैसे क्या होता है परिशानी आती तो हमेशा इसा टाइट करना आप देखे में मेरे कई वीडियो में मैं हमेशा मेरे हाथ में जब भी मैं घुमाता रहता हूं मैं टाइट करता रहता हूं तो वह लूज हो इतने ग्राम का है यह चोड यह मैंने यह 247 ग्राम के आसपास का रोड आसपास में रहीं है यह 247 ग्राम का रोड है ब्लाक मांबा आठ पुट में आपको हमरे पास मिलेगा आठ पुट का प्राइज में बता दू 2400 2495 rupees 2495 23 making Excelen akl है दिखाने चार भी जारू है उसके लिए ना प्राइस के मामले में और कॉलिदी मामले में कवर के मामले में इसी वजह से मैं बॉलता हूं तो आगे बढ़ते हैं, लुकाना का ब्लैक मामा दिखा भी है मैंने आपको, अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, वाइल ब्लैक यह यह कार फिशिंग के लिए लुगाना ने बनाया था यह बहुत को, इस के लिए भी कवर आता है, एपिन कवर है, और इस रोड को मैंने क तो लोगों को 12ft की याद आने लगी तो उसी दोरान मुझे भी बहुत कॉल आए कि आप 12ft का रोड तीन फोल्ड में मंगा लो ताकि यह दिखेगा तो मुझे याद आए कि हाँ भी हमारे लुकाना के पास ही है जो तीन फोल्ड पीस रोड है और कार प्रोड यह मतलब अब सर कर सकते हैं कारफिशिंग भी कर सकते हैं और सबसे खासी रही कि इसका कि आपीशिटी हैłem को प्लाइक माम और काम यह पना महीं बता अ बहुता देता हो हmt कि ऐसी को तो यह ऊक्र हम रोख चश्मा देना रह ऊ सुरी चश्मा करना हभरर बड्द्ध हो गया हो ज़ें करक्यन अब लाइन दिया हुआ है अब गहाई अएक्षन दिया हुए okay उसके बाद में 40 g से इसके लूर कैपिसिल दी दिया गया है आठ से 40 g तक आठ फिर में से लयके40 g तक का लूर ये इसपेशल ही बनाया गया थी Snake Head Fishing के लिए तो Snakehead वालो के लिए special rod और इसके लिए इसके लिए अपर जो लुवर वेट है वो इतना कम दिया गया है क्योंकि 40 g ग्राम की अपर कोई भी जो Snakehead पकरने के लिए उसके उपर का frog नहीं आता होगा मेभी possibility है चालिस ग्राम तक दिया हुआ इसके अंदर और बैटिंग डॉटे चलो आगे बढ़ते हैं अब लुकारा मुझे एक रॉट ये गिफ्ट कर दे तो मैं इसके उपर जाके स्नेकेट फिशिंग गुरूं का मजा आएगा मुझे एनिवेज ये ब्लैक मामा निकालते हैं सब को र वजन क्या होता है क्या निर्ध का होता है और मज़ा आएओ आपकरे बाबावरेशा कि समर्किंग बढ़ा जाएड कोरा चभ görün allá इंव गाइड रावालरे चलीपन तो श्रॉट भा करीपन 448 ग्राम डाट ये तीन से एक रेख लख लेते हैं एक बार अगर तो इसको बीस रह साथ में गाइड भी जो में गाइड है उसको बचाने के लिए एक रबट भी दिया हुआ उन्होंने ताकि यह हमें साथ सेव रहे और यह तीन पीस में आता है अब मैं भी यहां पर दुकान में तो नहीं खोलूंगा बहुत चांदार है लेकिन और इस पर लोगों ने बहुत इसांदा से अफ गार से दिया है खेंदर 100 घ्राम से लिके 300 ग्राम तकक आप इसके अफ्र प्रकास्ट पर 115 वालोओं तो लगता ही है ना कार फिशिग वालोग इसा है था कि वो लोगों बड़ा-बड़ा लट्डु फेकते यह सब प्यक स्थ ठीथ भुए लगता है तो वह यह लिखा है वाइल प्लाइग इसका नाम है वाइल प्लाइक लुकाना तो यह तीन पीस में आएगा आपको रॉइल प्लाइग का प्राइस में बता दू आपको क्या प्राइजिंग है यार प्राइजिन 12 फुट का रॉड है आपको मिलेगा 2760 रुपेस तू तू थाउसन सेवन नेड़न सिक्टी रुपीस तू सेवन सिक्स्टी रुपीस में आपको यह मिलेगा बहुत ही बैदरीन है मैं चश्पा निकाल दू फरी बुल गया मैं तो बहुत ही बैदरीन रॉड है ब नव फूट में आए फोर्स के रॉड ठीक है तो वो आपने लास्ताइम देखा तका इसन में अपको प्रता दूई जिए बारा फूट का रॉड है यह बहुत कम रींज के रॉड है मतलब यह और सिस्पूर्ट फूट का मिलेगा नौसु रअचिक यूजा है। यह सिर्प 9 फुट में और फोर्स का प्राइस अल्रडी मेंशन पहले किया वा मैं भी बताँ गा नहीं तो आगे बढ़ते हैं इसके साथ में इसके बाद आगे बढ़ते हैं तुछरा नही रोड तेखिए वन अब दे पेस्ट रोड सबसे चहीता रोड मेरा आ चुका है मेरे सबसे चहीता मैं बता रहा हूं इसके जिसा रोड पता नहीं फ्यूचर में और कब बनेगा मालूम नहीं लेकिन ऐसा रोड रोज रोज नहीं बनता है यह है लुकाना सॉल्ट अर्मर में मेरे पास इस रोड से आप पॉपिंग कर सकते हो जिगिंग कर सकते हो आप क्या नही यह बहुत ही भैपिम डॉड यह मैं फूरा लेकर लटक जाता हूँ जाता हम रोड कर लेकिन रॉड पर लेकिन रोड को उन्हें होता हैसमें आवाज भी है कि आपता है डिक रोड में आप लेकिन आप डॉब कुछ को बता दूब लकाना सॉॉट अर्मर में हमार बास दो साइ अब तो मैंने सजेस्स किया था कि सॉल्ट आरमर ले लेना मेरे पास आने वाला है तो प्लीज कॉल करें फटा-फट कि सॉल्ट आर्मर जैसा आता है वैसे निकल जाता है फटा-पट यहां से पूल के रिखा दो सॉट आरमर का वजन भी बता देखा हूं आपको किए कि सौल्ट आरमर का वजन देखते हैं कि इतना इसको जीरो करते हैं। है कि सौल्ट आर्मर का वजन है 386 ग्राम का है। 386 gram का salt armor है है और है इसलिए ना क्योंकि heavy duty fishing के लिए बनाया गया है देखें आप यहां पर यहां पर कि दिया हुआ है और इसमें भी रील सीट में देखिए यह और उपर की तरफ दिया गया है बहुत ही शांदा रोड है और क्या quality है best quality के rods रोकाना बना रही है यह पहले की रो इसे 400 gram के आसपास का वजन आप से फेक सकते हैं आराम से भेगो बिंदास भेगो कि मैंने तो फेका ही है यह देख रहे हैं आप ठीक है बढ़ी आरोड है बहुत बढ़ी है और इसके जो यह यह आप देखेंगे ना देखिए यह जो इसका जो पेपर से लोग बनाते हैं जो कर दो करते हैं कितना मोटा आप देखेंगे वार से देखो एक इतना ठीक है तभी यह इतना है न आप यहाँ पे भी देखेंगे इस साइड में भी आपको दिखा दूं तो लुकाना कंपणी ने यहाँ पे बिल्कुल आगे की तरफ यहाँ जहां में टिक टिक कर रहा हूं यहाँ पे इंगनों ने एक रिंग दाला है वो लुह का रिंग है यहाँ पर लुह मतलब स्टील करेंगे सड़े खराब नहीं होता है यह दालने कारण है कि कभी-कभी क्या होता है कि ज्यादा प्रेशा में यहां से भी क्रैप होता है और यह आप देखिए अंतर का ब्लैंक कोई लेना देना ने जिन लोग को परिशानी है मैं लुकाना का नाम लेता हूं तो लोग को पिछवाड़े मिर्चे लग जाती है सालों के तो यह लगने तो मज़ा आता है मुझे तो और लगाने मज़ाता है तो इसका प्राइज में बता दू आपको सौट आर्मर आप के अंदर ही और इतने अच्छे अच्छे बैटरीन प्रोड़क्ट यह कोई नहीं दे सकता वाइसा यह सिर्प लुकाना दे सकता है अपको तो आगे बढ़ते हैं हमार पास डूमेक्स आ चुका है फिर से डूमेक्स का तो अल्रेडी प्राइजिंग वगेरा मेरे लास्ट व प्रेड मेरे लुकाना देशा पहचानो को आप अगर तो और करने जाओ गए को तो पचीश से 30 kg की मठी आराम से लेंड कर चुका है इस्रोड का रिकॉर्ड है 20 kg का गुरूपर इसने लेंड किया है और बहुत सारे लोगों लिए आज तक किसी का ब्लाइंक तूटा हुआ नहीं है अगर ब्लाइंक तूटा हुआ आया हो तो मुझे कमेंट में जरूर बताना इसके बारे में इसका जो ब्लाइंक है यह डिंग डिंग कर रह सारे रॉट्स थे और अब मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास जो पीछे आप देखने पाइनियर का वह भी आ चुका उसके बारे में बताता हूं तो गाइस देखिए यह है वो रॉट स्टैंड जिसमें 16 रॉट बैठेंगे आपके 16 रॉट कम से कम देखिए यह एक एक यहां बैठा है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ एक साइड में और आठ रॉट यहां बैक साइड में बैठेंगे जैसे एक बिठा है और यह पाइनियर कमपनी का है अब मैं आपको साइस बता देता हूं मेजर करके बताता हूं यह आप खुदी फिट कर सकते हैं यह है कि इसको खुदी फिट का आप जैसे कि मैने वी खुदी फिट कर यह जितने स्क्रूस दिए नहीं है पहे है इसके साथ में इसके बॉक्स सेसर निपर दो है यहां बॉंकि थीप yeah show say हैं एक चीज़ बता था दूँ यहां पे चॉल लगें वाकि से बड़े होते हैं बड़े वाले सुलके और इस के सेट में आता जैसे यहां पर लगते हैं दिखाना तो यह दिखी यहां पर यह जो लगेवे ना चार स्कूरू यह चोटे वाले स्कूरू रहते हैं यहां पर लगते हैं तो अब मैं इसका आपको डाइमेटर बता दूँ बहुत ही अच्छा है बहुत ही लाइट है मज़दर आइटम है अब ऐसे में देखेंगे इसका साइस तो मैं आपको बता दूँ यह करीबन और 16 17 17 इंच के आसपास है और हाइट देखेंगे इसका तो यह तीन फूट का है हाइट मतल्ट थीन फूट थाड़ी सिक्स इंच आसपास है और एक काम की चीज उपर का नजरा एक सबसे काम की चीज आपको बताओ मैं अगर आपकी बीबी आ आपसे बोलेगी तुमारा आपको मिलेगा पाइनियर का है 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 वी कॉलिटी प्लास्टिक से बनायागे बहुत अच्छा कॉलिटी का एनिवेस तो आके बढ़ते हैं तो आज के लिए इतना ही था गाइस वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया और जो लोग नए जुड हैं और इतना याद रखे कि एक और चैनल है हमारा लिटिल एंगलर वीर गिल लिटिल एंगलर वीर गिल के ओपर भी जाके सब्सक्राइब करो थोड़ी महरबानी वहां भी दिखा दो आपकी तो प्लीस बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि ये चैनल भी कभी भी क्या होता है क तो कभी भी बंद हो सकता है आप समझ रहें बात को तो मुझे समझ में आने लगा है कि कुछ ना कुछ होने वाला है बहुत जल्द तो इसके लिए आपको बोल रहा हूं कि मेरे वह चैनल पर फटा पर सब्सक्राइब कर लो ताकि वह चैनल एक्टिव हो जाए अच्छी तर जो चैनल एक पर सब्सक्राइबान प्रशा जो एकर रहा है एक कर दो चैनल